Hello friend, techno NPD Dinesh में आपका स्वागत है। आज का लेसन में हम लोग माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2019 का review tab के अंदर में जो भी यूजफुल कमांड्स है उसके बारे में देखेंगे। So let's start the first one. Under review tab we have proofing group, and in proofing group the command is spelling and grammar. Spelling grammar आपको मैं बताया था अलग से स्टार्टिंग क्लास में क्यों आता है। जैसे आप कोई वर्ड टाइप करते हो उसमें स्पेलिंग गलत है तो वो है आपका स्पेलिंग एरर, जिससे आपका नीचे में रेड कलर का एक लाइन आएगा। अगर आपका सेंटेंस अगर गलत है तो वहाँ पे आपका ग्रामेटिकल एरर आएगा, तो उसके लिए आपको ब्लू कलर डबल अंडरलाइन आएगा बोला था। अगर आप पुराना वर्जन यूज कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको ग्रीन कलर में अंडरलाइन आएगा। तो इसको समझने के लिए मैं एक एग्जांपल लेता हूँ। पहले एक फंक्शन ले लेता हूँ जो हमारा यूज करते हैं हम लोग हमेशा, रैंड फंक्शन। यहाँ पे मैं कुछ पैराग्राफ और कुछ सेंटेंस ले लेता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ अभी कोई भी स्पेलिंग या ग्रामेटिकल एरर नहीं है। नाउ मैं क्या करूँगा, यहाँ पे कुछ गलती करूँगा, कुछ एरर बनाऊँगा पहले, और उसके बाद उसका यूज कैसे करना है मैं आपको दिखाऊंगा। तो पहले हम लोग स्पेलिंग मिस्टेक करेंगे। इसके लिए मैं कोई भी वर्ड का कोई कोई लेटर यहाँ से हटाता हूँ। जैसे वीडियो से आई हटाया, ऑनलाइन से एन हटाया। आप देख सकते हैं जहाँ पे मैं एक एक लेटर डिलीट करता जा रहा हूँ उसके नीचे में एक रेड कलर का लाइन आया है। ये है आपका स्पेलिंग मिस्टेक। मैं यहाँ पे दो चार और ले लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से ये समझ में आ जाएगा। देखिए मैं यहाँ जगह जगह पे यहाँ पे आपका क्या क्या कुछ वर्ड जो है चार पांच लेके उसमें कुछ मिस्टेक एरर किया हूँ। अब grammar एरर कैसे आएगा उसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे कुछ डबल स्पेस डाल देता हूँ कहीं पे, या कहीं पे हमारा लेटर के बाद में आपका डॉट एक डाल लेता हूँ, या यहाँ पे आपका फुल स्टॉप जो है डॉट के बाद में डबल स्पेस दे लेता हूँ, या डबल स्पेस आप यूज करते हो। तो यहाँ पे आपका आप देख सकते हैं आपका जो भी है डबल ब्लू कलर का अंडरलाइन आ चुका है। तो ये आपका है spelling & grammar एरर। अब इसको सही कैसे करना है उसके लिए मैं आपको दिखाता हूँ। पहले आपको क्लिक करना है, इसमें सिलेक्ट करने के बाद में ये document है, इसके अंदर में क्या-क्या हमारा स्पेलिंग और ग्रामेटिकल एरर है उसको हमको सही करना है। उसके लिए हम यूज करेंगे spelling & grammar. इसका शॉर्टकट है आपका एफ सेवन। आप जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा दिखा रहा है right side proofing navigation pane में अंडर स्पेलिंग के अंदर।
ये देखिए यहाँ पे आपका रिकमेंडेशन भी है। यहाँ मैं वी आई आई मैं डिलीट किया था तो ये मेरा एरर दिखा रहा है और यहाँ उसका रिकमेंडेशन दे रहा है, ये हो सकता है। तो आप सेंटेंस को पढ़ेंगे, उस सेंटेंस में आपका जो भी वर्ड अप्रोप्रिएट लगेगा आपको उसी वर्ड पे बस क्लिक करना है। जैसे कि ये हमारा वीडियो था, मैं इसमें वीडियो में क्लिक किया। उसके बाद देखिए यहाँ पे ऑनलाइन हमारा था, पर यहाँ हमारा क्या आया है, कुछ दूसरा आ गया है, तो उसको ठीक करने के लिए ऑनलाइन वर्ड पे क्लिक करना है बस आपको। उसके बाद जो है आपका grammatical, ये देखिए ऊपर में आप देख सकते हैं यहाँ पे grammar लिखा है, change spacing before punctuation, punctuation से पहले जो स्पेस है उसको चेंज करो बोला है। अब इसमें बस क्लिक करना है आपको, ये सही हो जाएगा। उसके बाद भी जो है वो भी आपका grammatical एरर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ फिर आपको क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए स्पेलिंग आया है एलिमेंट्स के, तो ये हमारा एलिमेंट्स था, एलिमेंट्स में मैं क्लिक किया। उसके बाद आपका हेडिंग था। नेक्स्ट जो है ये आपका grammatical एरर है, बस इसमें आपको क्लिक करते जाना है। ये वेयर था, ये ऑफ था, ये ऐड था, grammatical एरर। आप देख सकते हो यहाँ पे आपका spelling and grammar check complete हो चुका है और यहाँ से सारे के सारे जो भी है वो हट चुका है। उम्मीद है ये आपको अभी समझ में आ गया होगा। अब बढ़ते हैं आज का सेकंड ऑप्शन के और। सेकंड कमांड जो है आपको proofing group के अंदर में thesaurus. तो इसको समझने के लिए मैं एक एग्जांपल लेता हूँ पहले। मान लीजिए यहाँ पे जैसे आपका एक वर्ड है पावरफुल, ये वर्ड जो है पावरफुल, इस टाइप का आपको और भी पाँच दस वर्ड चाहिए जिसका मीनिंग भी पावरफुल होना चाहिए। आपको मान लीजिए समझ में नहीं आ रहा है ऐसा और क्या हो सकता है, क्या ये क्या होता है आपका जो रिपीटेडली हम लोग एक कॉमन वर्ड को यूज करते हैं उससे आपको राहत मिल जाएगा। मान लीजिए आप इंग्लिश में एक्सपर्ट नहीं हो, आपके पास डिक्शनरी भी नहीं है, तो आप thesaurus का हेल्प ले सकते हो। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे सिलेक्ट करके भी आप कर सकते हो, डायरेक्ट ऑप्शन में जाके भी क्लिक करके कर सकते हो। आपको thesaurus में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप राइट साइड देख सकते हो, यहाँ पे मैं जो सिलेक्ट किया था वो वर्ड आपका thesaurus का सर्च बॉक्स में आ गया है। उसका रिलेटेड जितना भी आपका एडजेक्टिव है या नाउन है या वर्ब है जो भी है, इसमें आपको बहुत सारा वर्ड मिल जाएंगे। जैसे कि इन्फ्लुएंशियल का मतलब भी आपका पावरफुल ही होता है, उसके बाद आपका प्रिवेलिंग मतलब भी है, डोमिनेंट भी पावरफुल है, पोटेंट भी है। तो ये यूज होता है आपका thesaurus. जैसे कि मैं यहाँ पे मान लीजिए लिखा है, आपको पता नहीं है ईट, ईट मतलब क्या है, खाना है, तो मैं यहाँ पे टाइप किया ई ए टी ईट। ऐसा और क्या क्या इंग्लिश वर्ड है जिसका मीनिंग भी आपका ईट के साथ सेम है मान लीजिए, या अप्रोक्सीमेटली इक्वल है। तो ऐसे में आप यहाँ पे सर्च कीजिए, आपको यहाँ पे लगभग वर्ब और ये आपका जो भी है वर्ड उसका अल्टरनेटिव मिल जाएगा। जैसे कि आपका बॉदर, एनॉय, उसके बाद ओरी, ये भी सारे के सारे आपका जो है वैक्स, ये देख सकते हैं यहाँ पे कंज्यूम, मंच, देख रहे हैं, ये सारे का सारा क्या है आपका उसी वर्ड रिलेटेड अल्टरनेट वर्ड। तो वन टाइप ऑफ हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं आपको अल्टरनेट कुछ भी चाहिए तो यहाँ पे आप यूज कर सकते हो। नेक्स्ट कमांड की ओर बढ़ते हैं। आज का जो है वो है आपका proofing group के अंदर में word count. आपको अगर बोला जाए इसमें कितना वर्ड है, आपको तो यहाँ नीचे में देखने के लिए मिल जाता है पेज वन ऑफ वन, तीन सौ उन्नीस वर्ड यहाँ पे दिखा रहा है। क्या आपको ये पता है इसके अंदर में कितना सेंटेंस है, इसके अंदर में कितना पैराग्राफ है, इसके अंदर में कितना कैरेक्टर है? ये सब आपको भी अगर जानकारी चाहिए तो उसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पे बस आपको क्लिक करना है word count में। आप जैसे word count में क्लिक करेंगे, आपका यहाँ हर वो डिटेल्स आपको मिल जाएगा, word count का स्टैटिस्टिक्स आपको मिल जाएगा। जैसे कि आपका पेजेस वन वर्ड्स है तीन सौ उन्नीस आप दे सकते हो। यहाँ पे कैरेक्टर्स बिना स्पेस के साथ में चौदह सौ छत्तीस है, अगर स्पेस को भी काउंट करेंगे तो आपका सत्रह सौ बावन है, पैराग्राफ चार है, लाइन इसमें बीस है। तो आप इजीली आप यहाँ से वर्ड लाइन सेंटेंस कितना है आप काउंट्स कर सकते हैं। कई कई जगह क्या होता है, कभी कभी बोला जाता है जैसे एक ऐसे लिखो या कोई लेटर लिखो जिसमें डेढ़ सौ वर्ड होना चाहिए या दस सेंटेंस होना चाहिए। In that case you can use word count. Next come to the next option आपका जो है वो है आपका speech ग्रुप के अंदर में। This is the new feature that you will get in Microsoft Office 2019। Read aloud जो होता है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक पैराग्राफ है और इसका जो भी वर्ड है इसका प्रोनाउंसिएशन आपको समझ में नहीं आ रहा है कि ऐस, इसको कैसे पढ़ना है, इसका प्रोनाउंसिएशन क्या होना चाहिए, तो आप हेडफोन अपने यहाँ लगा सकते हो या कोई स्पीकर अगर है, आप बस सिलेक्ट कीजिए जिसको आपको पढ़ना है, COMPUTER आपको पढ़ के सुनाएगा, ताकि आपका जो प्रोनाउंसिएशन है ये भी मेरे ख्याल से सही हो जाएगा और आपका एक कॉन्फिडेंस लेवल भी आ जाएगा कि आपको कुछ सीखने के लिए मिल रहा है at least. In that case you can use read aloud feature that it is given in your Microsoft Word. आपको पहले सिलेक्ट करना है पैराग्राफ को, उसके बाद में आपको क्लिक करना है read aloud के ऊपर में। आप जैसे read aloud में आप क्लिक करेंगे, आप यहाँ राइट साइड में देख सकते हैं निकला है और ये आपका एक एक करके word पढ़ता पढ़ता जा रहा है।
Video provides a powerful way to help you prove your point. When you click online video, you can paste, for example, you can add a matching cover page, header, and sidebar.
यहाँ ये कंप्लीट हो गया है। जैसे कि ये पैराग्राफ हमारा कंप्लीट हो गया है, ये पढ़ना बंद कर दिया है। अब जैसे आप इसको यूज करते हो, यहाँ राइट साइड में आपको मीडिया कमांड कुछ मिल जाएंगे, जैसे प्ले है, नेक्स्ट है, उसके बाद इसका कुछ सेटिंग भी आपको मिल जाएंगे। अब जैसे सेटिंग में क्लिक करेंगे, यहाँ पे रीडिंग स्पीड है, मान लीजिए आपको फास्ट लग रहा है, ये जो पढ़ रहा है ये थोड़ा फास्ट पढ़ रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में आप यहाँ पे रीडिंग स्पीड को स्लो भी कर सकते हैं, ताकि आप इजीली जो भी उसका प्रोनाउंसिएशन है या उसको किस तरीके से पढ़ना है आप अपने हिसाब से भी उसको अपने अंदर क्या डाउनलोड कर सकते हो। उस टाइप का यहाँ पे आपका speech भी दिया है। वॉइस का जो सेक्शन है आपका माइक्रोसॉफ्ट डेविड सेक्शन का है, जीरा है और मार्क है, क्योंकि सभी का टोन सबको पसंद नहीं आता। आप एक बार तीनों चेक कर लीजिएगा, जो टोन आपको अच्छा लगेगा, जिसका प्रोनाउंसिएशन, रीडिंग स्टाइल आपको अच्छा लगेगा, आप उन्हीं का चूज कीजिए। बाय डिफ़ॉल्ट जो है आपका डेविड है। Hope you understood this one properly. Next आपका जो ऑप्शंस कमांड है आज का, वो है आपका new comment. Comments ग्रुप में अंदर में आपका है new comment. कमेंट क्यों यूज करते हैं? जैसे मान लीजिए ये हमारा एक डॉक्यूमेंट है, एक पेज है, ये पेज के बारे में मेरे को एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना है, तो ऐसे सिचुएशन में आप ये कमेंट का यूज कर सकते हो। उसके लिए आपको जहाँ पे भी कमेंट ऐड करना है बस उसको सिलेक्ट कर दीजिए या वहाँ पे क्लिक कीजिए। फिर new comment में आपको जाना है। याद रखिए रिव्यू के अंदर में comments group, then new comment में आपको क्लिक करना है। आप जैसे new comment में क्लिक करते हो, आप इधर देख सकते हो आपका कमेंट ऐड करने के लिए एक बॉक्स आ गया है रेड कलर में। ए फ्यू सेकेंड्स एगो हम लोग यहाँ पे ऐड किए हैं। अब कमेंट क्या है, मान लीजिए ये पेज का जो कंटेंट कैसे आया, मैं उसके बारे में एक कमेंट आपको लिख के यहाँ पे दिखाता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पे मैं एक कमेंट ऐड किया हूँ। जैसे कमेंट क्या है, ये जो डॉक्यूमेंट हम लोग यूज कर रहे हैं उसमें हम लोग क्या किए थे, कुछ रैंडम टेक्स्ट लाए थे। तो यहाँ पे मैं लिखा हूँ this document contains some random text derived by rand function, हम लोग यूज किए थे। ये आपका कमेंट है। तो कमेंट खास करके कुछ चीज़ को आइडेंटिफाई करने के लिए यूज किया जाता है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे क्या ऐड है कैसा है उसको जानने के लिए आप यहाँ से बस कमेंट देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि ये टेक्स्ट कैसे लाया गया है, क्योंकि मैं यहाँ पे इस डॉक्यूमेंट के बारे में एक कमेंट ऐड कर दिया हूँ। मान लीजिए कमेंट आप ऐड किए हो और इसको आपको हटाना है। कमेंट को हटाने के लिए आपको फिर से जाना है, यहीं पे आपका comments ग्रुप के अंदर में आपका डिलीट है, डिलीट कमेंट में आपको जाना है। उसके बाद डिलीट ऑल comments आप जैसे कर देंगे, आपका ये कमेंट यहाँ से हट जाएगा। ये था आज का लेसन जिसमें हम लोग review tab के अंदर में proofing group का कुछ कमांड, speech के बारे में और कमेंट कैसे ऐड करना है उसके बारे में कुछ कवर किए हैं, जो आपका इस टैब का Part-1 है। रेस्ट इसका जो भी सेक्शंस बाकी है, कमांड्स बाकी है, उसको मैं इसका पार्ट टू लेसन में कवर करने वाला हूँ। Thank you so much, मिलते हैं अगले क्लास में।